ओके, तो इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं चलिए cloud service models के बारे में। तो तीन मेजर मॉडल्स हैं आपके पास, infrastructure as a service, platform as a service and software as a service. ठीक है, तो एक आइडिया ले लेते हैं। मैं जैसे आपको थोड़ा बता दूं कि फर्क क्या है तीनों में, ये इतना समझने के बाद फिर आपको थ्योरी में नहीं दिक्कत आएगी। <clears throat> आप क्या बोलते हैं कि मेरे को ना यार इंफ्रास्ट्रक्चर दे दो, इंफ्रा, इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस, कि भाई आपके पास जो हार्डवेयर है ना, सीपीयू मेरे को चाहिए, रैम मेरे को चाहिए है, है ना, और जीपीयू अगर चाहिए आपको एडिटिंग और वो सब करना है, तो ये सारी बातें आपको है ना, रैम और ये सब जितना भी बेसिक और जो एडवांस हार्डवेयर आपको चाहिए है, infrastructure, you know, hardware resources, आप सिर्फ यही मांग रहे हो क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर से। आप बोलते हो कि जो बाकी चीजें हैं जैसे कि ऑपरेटिंग सिस्टम मैं खुद डाल लूंगा, उसके ऊपर जो एप्लीकेशन मुझे यूज करनी है वो मैं खुद डाल लूंगा, है ना, चाहे आप विंडो यूज करो, लिनक्स यूज करो या जो भी मैक यूज करो, और उसके ऊपर आप माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस यूज करो या फिर मैक की अपनी एप्लीकेशन हो, कुछ भी मर्जी आप यूज करो, वो आपका रहने वाला है। इंफ्रास्ट्रक्चर सिर्फ किसका है आपका, क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर का। तो ये क्या कहलाएगा आपका, इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस। दूसरा क्या हो सकता है, आप बोलते हो कि यार मेरे को ना आप ओएस के लेवल तक का दे दो, ठीक, प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस, कि भाई मेरे को ओएस भी दे दो और बाकी सारी चीजें भी दे दो, कि मेरे को एक रनिंग मशीन दो जिसके ऊपर आपका हार्डवेयर तो रहे ही रहे, रैम, सीपीयू और ये सब, प्लस आपका जैसे आपको विंडोज सर्वर चाहिए, आपने बोल दिया विंडो सर्वर 2012 की मशीन ले ली, तो आपको सर्वर भी दे दिया ना अगले ने, ठीक है। तो ये कहलाता है आपके पास प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस। अब सीधी सी बात देखो यार, अब आप ज्यादा मांग रहे हो ना तो आपको पे भी ज्यादा करना पड़ेगा। तो यही वजह है कि क्लाउड सर्विस में जितना आप सर्विस ज्यादा मांगते जाओगे उतना कॉस्टली आपको वो पड़ता जाएगा। <coughs> ओके, फिर अगला मॉडल क्या बोलता है कि यार आप मेरे को ना, अब जैसे प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस में क्या होता था कि भाई मेरे को उसके ऊपर मान लो एसक्यूएल सर्वर यूज करना था, तो वो मेरा खुद का है, मैंने इसका लाइसेंस खरीद रखा है, मैं आपकी मशीन के ऊपर अपना यूज कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। पर अब जो आप ये मॉडल है अगला, इसमें आप बोलते हो कि यार बॉस मैं ना कोई सरदर्दी लेना ही नहीं चाहता है ना, छोड़ो, मैं अपने और काम बहुत है, मेरे पास पैसा बहुत है या मेरी अर्निंग बहुत है जो मैं काम कर रहा हूँ, आप ऐसा करो मेरे को सब कुछ प्रोवाइड कर दो, इंफ्रा भी दो, मेरे को प्लेटफॉर्म भी दो, और मेरे को आप वो ऐप भी दो जो मेरे को यूज करना है, वो एप्लीकेशन, तो सब कुछ, इसको बोलते हैं आप सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस। बात समझ आ गई? तो इस तरह से इसका मोस्ट एक्सपेंसिव है और ये आपका लीस्ट एक्सपेंसिव है। और ये लीस्ट एक्सपेंसिव टोटल एक्सपेंडिचर की बात नहीं है, क्लाउड वालों को जो देना पड़ रहा है सीएसपीज को, ये लीस्ट है। हो सकता है कि टोटल मिला के तो आपको इससे ज्यादा पड़े, ठीक है, तो वो सोचने वाली बातें है। तो ये थोड़ा सा एक आप ध्यान रखें। बाकी यहाँ पे अगर आप थ्योरी पढ़ोगे, और ये सेम यही बनाया हुआ है मैंने, थोड़ा सा और टेक्निकल लैंग्वेज है।
अच्छा यहाँ पे देख लो फिर ये सारा आपका वही है क्लाउड। फिर hypervisor आप यूज करते हो, hypervisor में मैंने आपको बताया था और आगे भी बताऊंगा, वर्चुअलाइजेशन में ज्यादा डिस्कस करेंगे, फिलहाल नहीं कर रहा मैं अभी। तो बस ये देख लो कि माइक्रोसॉफ्ट का जो hypervisor है वो किस नाम से जानते हैं, हाइपर we से। AWS में जो आपका आता है सिट्रिक्स का यूज होता है, vmware में आप ये vmware खुद का यूज करता है, ठीक है। अब ये समझने वाली बात क्या है कि माइक्रोसॉफ्ट का वर्चुअल, वर्चुअलाइजेशन का अपना प्रोडक्ट है हाइपर we, तो भाई वो तो उसी का यूज करेंगे। vmware का भी अपना खुद का प्रोडक्ट है, ठीक, ये लिखा vSphere ASX है। AWS वालों का नहीं है, तो इसने किससे ले रखा है, सिट्रिक्स एक अलग ब्रांड है, ये उनका वर्चुअलाइजेशन का सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, कौन सा, इसको hypervisor बोलते हैं, ठीक है जी। तो ये तो टोटल जब मैं वर्चुअलाइजेशन के कॉन्सेप्ट की बात करेंगे तो तब हम यहाँ पे समझेंगे। ओके, अभी बात कर लेते हैं डिप्लॉयमेंट मॉडल्स की, है ना, कि क्लाउड को आप कितने तरीके से you know configure या क्रिएट कर सकते हैं, सिंपल सी बात है। और इसमें कुछ ज्यादा ऐसा समझने वाला नहीं है। पब्लिक क्लाउड जो सबके लिए है, मल्टी टेनेंसी मैंने आपको बताया था कि एक ही फिजिकल सर्वर पे मल्टीपल अलग-अलग कस्टमर अपनी अपनी वर्चुअल मशीनें बना सकते हैं। तो ये जो हमने अभी पढ़े थे आपके सर्विस मॉडल्स, ये सारे किसके लिए है, पब्लिक के लिए। तो पब्लिक के ही एग्जांपल है, जो आप सर्टिफिकेशन और जॉब्स वगैरह ढूंढते हो ना, वैसी में है। AWS का हुआ, माइक्रोसॉफ्ट का हुआ, आपका गूगल का हुआ, अलीबाबा, ये, ये सब है ना, ये पब्लिक क्लाउड है सारे के सारे, ठीक है। प्राइवेट क्लाउड जो बिजनेसेस के लिए डेडिकेटेड है आपका, एक कंपनी ने अपना खुद का बनाया हुआ है और उसी के एम्प्लॉयज है, चाहे वो जैसे ऑफ साइट है, अगर मान लो ये कंपनी की लोकेशन यहाँ पे है और वो बंदा बाहर ट्रैवल कर रहा है सेल्स और उस सब के लिए, और फिर जो ये अपने रिसोर्सेज यूज करेंगे सिर्फ अपनी कंपनी के, तो वो आपका क्या रहेगा, प्राइवेट क्लाउड। <clears throat> चलेगा इंटरनेट पे ही, वो दिमाग से निकाल देना, प्राइवेट है तो ऑफलाइन रहेगा ना, ठीक है। और अगेन I am saying कि मैं इसको अभी नहीं कॉम्प्लिकेट कर रहा, इसमें कई सारी चीजें आती है। हाइब्रिड क्लाउड जो दोनों का ही, तो कई कंपनीज क्या करती है कि एक कुछ काम है उसके, उसके लिए तो पब्लिक क्लाउड यूज कर लेंगे और बाकी जो काम है उसके you know क्या बोलते हैं प्रोप्राइटरी, जो सिक्योरिटी कॉन्फिडेंशियल से रिलेटेड है, वो आप कर लेंगे प्राइवेट से, है ना, जहाँ पे सिक्योरिटी का कंसर्न रहेगा। चलिए जी, कम्युनिटी क्लाउड मैंने आपको बताया था कि कुछ यूनिवर्सिटीज है, अगर किसी एक प्रोजेक्ट पे काम कर रही है मान लो, अ, मिलजुल के, तो वो अपना एक प्राइवेट क्लाउड बना सकते हैं, है ना। तो ज्यादातर आर एन डी और इस तरह का काम होता है आपका। ओके, <clears throat> on premises data centre and आपका क्लाउड, प्राइवेट क्लाउड, तो ये दो चीजें हो सकती है। इसको फिलहाल मैं अभी टच नहीं कर रहा, आप देख लीजिए, अगर यहाँ से समझ आती है अच्छी बात है, नहीं तो आपको वर्चुअलाइजेशन के बाद मैं बताऊंगा। और ये हम डिस्कस कर ही चुके हैं, है ना।
खैर ये उसी के बारे में है कि प्राइवेट क्लाउड और ऑन प्रेमिसेस डेटा सेंटर क्या रहेगा। जैसे अगर आप कंपेयर करोगे ना लास्ट स्लाइड को और इस वाली स्लाइड को, ये देखो जरा, यहाँ पे प्राइवेट क्लाउड में ऑन प्रेमिसेस मतलब आपका खुद का ही प्राइवेट डेटा सेंटर। <clears throat> तो आप वर्चुअलाइजेशन करेंगे, वर्चुअलाइजेशन तो होगा ही होगा भाई आप, है ना, चाहे उसको क्लाउड बनाओ या फिर आप अपने इंटरनल यूज के लिए रखो। वर्चुअलाइजेशन के बिना तो आजकल डेटा सेंटर भूल जाओ, ठीक है। सर्वर रहेंगे, फिर तुम्हारे एप्लीकेशन होगी जो आप उस पर होस्ट करवाओगे, आपका दूसरा नॉर्मल डेटा रहेगा, स्टोरेज आप रखोगे, ठीक, फिर नेटवर्किंग करोगे उसके अंदर। और डेटा सेंटर में स्विचेज अगर सिस्को की बात करो तो कौन से यूज होते हैं, नेक्सस, बहुत बार बात कर चुके हैं। ये मॉडल है जो डेटा सेंटर में आपका यूज होता है। अगर आप डेटा सेंटर टेक्नोलॉजी सेपरेटली पढ़ते हैं तो एचसीआई का ही जिक्र आता है। रिडंडेंसी के लिए रेड चाहिए होती है आपको, है ना, रिडंडेंट एरे सर्विसेज, <coughs> ये सारा आपको तामझाम करना पड़ता है, बहुत यू नो कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेसेस होते हैं ये। चलिए, तो ऐसी कंपनीज जो हायरिंग में और इन सब में नहीं लगाना चाहती पैसा, वो क्लाउड पे पैसा लगाते हैं, एक ये भी पॉइंट ऑफ व्यू है। और अगर आप प्राइवेट क्लाउड की बात करते हो कि आप अपने अपने अमेज़न को बोला मेरे को प्राइवेट क्लाउड चाहिए, सिर्फ मेरे लिए चाहिए, तो वो आपको ये पांचों सर्विसेज देगा, पब्लिक की तरह ही देगा, पर यहाँ पे सिर्फ यूजर एक ही होगा और वो आप है, ठीक। हाँ, अगर किसी और को चाहिए है अमेज़न से ही प्राइवेट क्लाउड, तो उसका आपसे कोई लेना देना नहीं है, आपका प्राइवेट क्लाउड अलग रहेगा और उस अलग कस्टमर का प्राइवेट क्लाउड अलग रहेगा, ठीक है। चलिए, और जी हाइब्रिड क्लाउड ये हम डिस्कस कर ही चुके हैं। बाकी ये क्या लिखा हुआ, ब्रोकरिंग सॉफ्टवेयर होते हैं कुछ, कि इस सॉफ्टवेयर के थ्रू इसको, ये स्मार्ट होते हैं कि आपके जो ऐप है ना, ये देख लेगा कि अच्छा ये वाला ऐप है, ये पब्लिक क्लाउड के थ्रू जाएगा, ठीक है, ये ऐप प्राइवेट क्लाउड पे जाएगा, तो उसको बोलते हैं brokering software. Okay, so cloud के बारे में इतना ही था, ये जान पहचान और कुछ हमने यू नो एडवांस बातें नहीं करनी है अभी तो, और एक्सपेक्टेड भी नहीं है उसके लिए, तो फिर क्लाउड का कोई सर्टिफिकेशन अलग से ही करेंगे हम। इतना हमको जानना था क्लाउड के बारे में। अभी वर्चुअलाइजेशन की जो बातें रह गई है वो हम आगे एक दो वीडियोस जो भी रहेंगी उसके अंदर बात करेंगे, कितने तरह की वर्चुअलाइजेशन है, बेसिक आइडिया तो मैं आपको दे ही चुका हूँ, है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए और मस्त रहिए। Bye bye.